नमस्कार दोस्तों, इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच में जब पहला टेस्ट मैच खेला जा रहा है उसका दूसरा दिन खत्म हो गया है। भारत को लगा है पहला झटका, पृथ्वी शॉ दूसरी पारी में भी नाकाम रहे हैं। दोस्तों उसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी बताऊंगा, लेकिन आप इंडियन टीम को पसंद करते हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब दोस्तों बात करते हैं कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में एडिलेड में खेले जा रहे पहले डे नाइट टेस्ट मैच के दूसरे दिन मेजबान टीम 191 रन ही बना पाई और ऑल आउट हो गई थी। भारत ने पहली पारी में 244 रन बनाए थे। इस तरह मेहमान टीम को मेजबान के खिलाफ 53 रनों की बढ़त मिली थी। मैच के पहले दिन भारतीय टीम ने 6 विकेट के नुकसान पर 233 रन बना लिए थे। मैच के दूसरे दिन भारतीय टीम सिर्फ 11 रन पर ही अपने 4 विकेट गंवा दिए और टीम इंडिया की पहली पारी 244 रन पर सिमट गई थी। दूसरी पारी में भारत के लिए पृथ्वी शॉ और मयंक अग्रवाल की जोड़ी मैदान पर ओपनिंग करने उतरी थी। पहली पारी में खाता खोलने के नाकाम रहे पृथ्वी दूसरी पारी में भी महज 4 रन ही बना पाए। पैट कमिंस की अंदर आती हुई गेंद को फिर से बोल्ड होकर वापस आ गए। भारत के खिलाफ पारी की शुरुआत करने के लिए मैथ्यू वेड और जो बर्न्स की नई जोड़ी मैदान पर उतरी थी। नियमित ओपनर डेविड वार्नर के चोटिल होकर बाहर होने की वजह से वेड को यह जिम्मेदारी दी गई थी। 14वें ओवर तक मैदान पर टिके रहने के बाद जसप्रीत बुमराह ने वेड को 8 रन के स्कोर पर एलबीडब्ल्यू कर वापस भेजा। इसके बाद बुमराह ने 29 रन पर खेल रहे दूसरे ओपनर जो बर्न्स को भी एलबीडब्ल्यू कर कर भारत को दूसरी सफलता दिलाई थी। भारत के दिग्गज स्पिनर आर अश्विन ने पहले ही ओवर में बड़ी सफलता हासिल की थी, जब उन्होंने 1 रन पर खेल रहे स्टीव स्मिथ का विकेट झटका। 29 गेंद का सामना कर क्रीज पर डटे हुए स्मिथ को अश्विन ने स्लिप में खड़े अजिंक्य रहाणे के हाथों कैच करवाया था। ट्रेविस हेड को अपनी ही गेंद पर कैच कर अश्विन ने भारत को एक और सफलता दिलाई। पहला टेस्ट खेल रहे कैमरून ग्रीन को आर अश्विन ने 11 रन पर विराट कोहली के हाथों कैच करवाया। चाय के बाद बल्लेबाजी करने उतरी ऑस्ट्रेलिया को उमेश यादव ने एक ही ओवर में 2 झटके दिए। पहले उन्होंने 53वें ओवर की 3 गेंद पर 47 रन पर खेल रहे मार्नस लाबुशेन को एलबीडब्ल्यू किया। इसके बाद इसी ओवर में आखिरी गेंद पर पैट कमिंस को अजिंक्य रहाणे के हाथों कैच करवाया। 15 रन बनाकर मिचेल स्टार्क रन आउट हुए और इसके ठीक बाद अश्विन ने नेथन लियोन को कोहली के हाथों कैच करवाते हुए अपना चौथा विकेट हासिल किया था। तो दोस्तों ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को भी प्रेस कर देना, क्योंकि मैं ऐसी क्रिकेट जगत की खबरें लेकर आता रहता हूँ।